दोस्तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप अपनी स्मार्टफ़न पर अगर पेटर्न लॉग हो या फिर पीन पास्वर्ट हो या फिर फिंगर फिर्न लॉग हो अगर आप भूल जाते हैं तो कैसे दोस्तो उसे आप अनलॉक कर सकते हैं भी आप अपनी स्मार्टफ़न को अनलॉक करना चाहते हैं तो कुछ मैं आपको स्टेप बताऊंगा उसे आप फॉलो करके आप अपनी स्मार्टफ़न का पास्वर्ट पेटर्न या फिंगर प्रिंट लॉग को आसानी से आप खौल सकते हैं लेकिन धियान देने वाली बात यह पर यह है कि अगर आप दोस्तों इससे अनलॉक करेंगी तो आपकी फॉन का जो डाटा है वो आपका डिलेट हो जाएगा तो इन बातों को धियान में रखते हुए जो भी मैं आपको इस्टेप बताऊंगा अगर आप उसे फॉलो करते हैं तो आप अपने स्मार्टफ़न का को उन्लॉक कर सकते हैं चली वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट हैं इस चानल पर पहली बार या वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज चानल को सबस्क्राइब कर लीजे पगल में जो बैल नॉटिफिकेशन है उसे जरूर दबा देजे ताकि जैसा ही मैं कोई नया वीडियो फोर्ष करूंगा उसकी नौटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें तो दोस्तों आप अपने स्मार्ट फॉन पर अगर आप पेटन लॉक या फिर फिंगर्पिंट लॉक सेट किये हैं अगर आप भूल गया हैं जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर मैं जो हैं इंटर कर रहा हूं यहां पर रॉंग पासवर बता रहा है तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको क्या करना होगा आप बटन को दबा करके रखना है अब आप देख सकते हैं यहां पर आपके सामने कुछ आप्सिन आएंगे जैसे बागर के रखेंगे तो आपके सामने वहाँ पसकेाँ पर आपको जाना होगा जहां पर फेक्ट्री टाटा रिसेट का आपको कै्कट करना होगा इसके बाद प्रिंट हो या फिर प्रासपर्ट या फिर पेटन लॉक हूँ आपका हड़ जाएगा फिर आप नया उसे सेट कर सकते हैं लेकिन जितना भी डाटा है आपका, आपके फॉन पे जितने भी डाटा है वो आपका सारा डिलीट हो जाएगा तो कुछ इस स्टेप को फॉलो करके अगर कभी भी आपके फॉन का पासव